हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में कुछ इस प्रकार से Akshay tritiya का पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग देखते रहिए ताकि आप लोग भी इस प्रकार से Akshay tritiya का पोस्टर बना सको। दोस्तों, इस पोस्टर को बनाने के लिए जो भी PNG PLP material use हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन उसमें एक पासवर्ड लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को तीन स्टेप में मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, पोस्टर बनाने के लिए Pixellab App की ज़रूरत पड़ती है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, पोस्टर बनाने के लिए Pixellab App को ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को हम लोग डिलीट कर देंगे। उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में ऊपर की साइड पे थ्री डॉट के निशान पे क्लिक करेंगे, यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमने फाइल को डाउनलोड करके सेव करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग फाइल को ओपन कर लेंगे। यहाँ से हम लोग बैकग्राउंड सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारा बैकग्राउंड रहेगा। अब इस बैकग्राउंड में हम लोग एक एक PNG को सेट करके अपना पोस्टर तैयार करेंगे। इसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से एक PNG को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। फिर यहाँ पे बीच वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे और राइट साइड स्क्रॉल करके रिलेटिव साइज़ पे क्लिक करेंगे और इसका रिलेटिव साइज़ बढ़ा के हंड्रेड कर देंगे, जिससे PNG सही जगह पे सेट हो जाए। उसके बाद ओके कर देंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारा पोस्टर तैयार हो गया है। अब इस पोस्टर में हम लोग नीचे की साइड पे अपने चैनल का इंट्रो, अपने चैनल का नाम, अपना नाम और अपना फ़ोटो PNG set करेंगे। तो मैंने अपने चैनल का इंट्रो ऑलरेडी सेव करके रखा हुआ है, उसे सिलेक्ट कर लेंगे, प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से चैनल का इंट्रो सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे, इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के हंड्रेड कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पे ट्विटर, यूट्यूब, Facebook का आइकॉन बना हुआ है, उसके बगल में अपने चैनल का नाम, यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे अपना फ़ोटो PNG set करेंगे। तो मैंने अपने चैनल का नाम ऑलरेडी सेव करके रखा हुआ है, उसे सिलेक्ट कर लेंगे, प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से चैनल का नाम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे, इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के हंड्रेड कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। दोस्तों, अगर आप लोग को यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखना है तो प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख देंगे, फिर ओके कर देंगे। फिर राइट साइड स्क्रॉल करके डबल टी पे क्लिक करके इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं, फिर ओके कर देंगे। फिर राइट साइड स्क्रॉल करके कलर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे और इसका कलर चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो कलर चेंज हो रहा है। उसके बाद ओके कर देंगे। उसके बाद राइट साइड स्क्रॉल करके ए बी फॉन्ट पे क्लिक करके इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, जिससे और भी बढ़िया लगे। फिर ओके कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं। उसी प्रकार से दोस्तों हम लोग अपना नाम लिख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे राइट साइड में जो जगह खाली है यहाँ पे हम लोग अपना फ़ोटो PNG सेट करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी एक फ़ोटो PNG सेव करके रखा हुआ है, उसे सिलेक्ट कर लेंगे। प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से फ़ोटो PNG सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के हंड्रेड कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर तैयार हो गया। अब इस पोस्टर को हम लोग गैलरी में कैसे सेव करें, इसके लिए शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, इमेज फॉर्मेट में PNG सेलेक्ट करेंगे, क्वालिटी डायमेंशन में अल्ट्रा सिलेक्ट करेंगे और सेव टू गैलरी कर देंगे। दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग को अगर किसी और फेस्टिवल का या अपने शॉप का बैनर बनवाना है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, जिससे आप लोग मोबाइल से ही पोस्टर बना सको। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।